जय तिरुपति बालाजी। दोस्तों, तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आप आने वाले दिनों में तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की जानकारी देने वाला हूँ, पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट, तिरुमाला और तिरुपति के लिए रूम की बुकिंग और तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम का जो लेटेस्ट अपडेट है उसे भी बताने वाला हूँ। इसके साथ ही साथ इस वीडियो में आपको इस बात की भी जानकारी मिल जाएगी तिरुमाला का भी वर्तमान स्थिति क्या है, तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए अलग-अलग टिकटों से अभी कितना समय लग रहा है। तो बने रहिए दोस्तों आप वीडियो के अंत तक। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके साथ ही साथ कमेंट में तिरुपति बालाजी का नाम जरूर लिखें। तो बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले बात करते हैं टीटीडी के लेटेस्ट अपडेट्स की। इनमें से पहला है पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट के बुकिंग की। दोस्तों, पाँच सौ रुपये वाला जो दर्शन टिकट होता है ये ऑनलाइन सेवा यानी वर्चुअल पार्टिसिपेशन के नाम से बुकिंग की जाती है। ऑनलाइन सेवा के अंतर्गत कल्याणोत्सवम, उंजल सेवा, अरिजीत ब्रह्मोत्सवम और सहस्त्र दीप अलंकार सेवा होती है और ये श्रीवारी टेम्पल यानी तिरुमाला के लिए होती है। दोस्तों, पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट की बुकिंग जो हो रही है ये अगस्त महीने के लिए हो रही है और अगस्त महीने के लिए इसकी बुकिंग इक्कीस पाँच दो हज़ार चौबीस यानी इक्कीस मई दो हज़ार चौबीस को शाम के तीन बजे से टीटीडी के वेबसाइट पर शुरू हो जाएगी। इसके बारे में मैं थोड़ा बता देना चाहता हूं कि अगर आप पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट की बुकिंग करते हैं तो आपको कम से कम दो व्यक्तियों के लिए टिकट का बुकिंग करना होगा। इसके अंतर्गत किसी भी एक सेवा को आपको सेलेक्ट कर लेना है और सेवा के लिए टिकट की बुकिंग कर लेना है। दोस्तों, ये ऑनलाइन सेवा है, इसमें आपको तिरुमाला जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन दर्शन के लिए आपको स्लॉट बुक करना पड़ेगा। दोस्तों, ऑनलाइन सेवा के अंतर्गत तिरुमाला जाकर दर्शन की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, यानी कि अगर आप इस टिकट को बुक करते हैं और दर्शन के लिए स्लॉट भी बुक करते हैं तो आपको तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट प्रोवाइड किया जाएगा, जिसको लेकर आप तिरुमाला जा सकते हैं और तिरुपति बालाजी के दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों, पाँच सौ रुपये वाले दर्शन टिकट की बुकिंग कैसे की जाती है इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन मेरे चैनल पर आपको एक सेपरेट वीडियो में मिल जाएगा। आप चाहें तो चैनल पेज पर भी जाकर वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं सीनियर सिटीजन्स या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन्स वालों के लिए बुकिंग की। तो जो भी लोग सीनियर सिटीजन में आते हैं या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं और वे अगस्त महीने के लिए स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की बुकिंग करना चाहते हैं तो इस कोटा के अंतर्गत टिकट की बुकिंग तेईस मई के शुरू हो जाएगी। दोस्तों, सीनियर सिटीजन या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन वालों के लिए जो टिकट की बुकिंग होती है इसमें किसी भी प्रकार का चार्ज देना नहीं पड़ता है, जबकि इसमें जो टिकट मिलता है वो भी स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट ही होता है। दोस्तों, अगस्त महीने के लिए तिरुमाला अंग प्रदक्षिणम के टिकट की बुकिंग भी होनी है और इसकी बुकिंग तेईस मई को सुबह के दस बजे शुरू हो जाएगी। दोस्तों, तेईस मई को सुबह के ग्यारह बजे दर्शन टिकट और एकोमोडेशन की बुकिंग भी होगी, लेकिन ये बुकिंग उन लोगों के लिए होगी जिन्होंने कि तिरुमाला के श्रीवानी ट्रस्ट में डोनेशन दिया है। तो दोस्तों, अगर आपने भी तिरुमाला के श्रीवानी ट्रस्ट में डोनेशन दिया है और अगर आप दर्शन और एकोमोडेशन के लिए बुकिंग चाहते हैं तो 23 मई को सुबह के 11 बजे टीटीडी के ऑफिशियल वेबसाइट से इसकी बुकिंग कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा बुकिंग की जाती है उसके बारे में। स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट जो कि तीन सौ रुपये वाला होता है, अगस्त महीने के लिए तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की बुकिंग 24 मई को सुबह के 10 बजे शुरू होगी। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट जो तीन सौ रुपये वाला होता है, सबसे ज़्यादा इसकी बुकिंग होती है क्योंकि इसमें आपको डायरेक्ट दर्शन टिकट मिल जाता है। इसके बाद जो बुकिंग होती है वो है एकोमोडेशन की बुकिंग यानी रूम की बुकिंग। दोस्तों, रूम की बुकिंग तिरुमाला और तिरुपति दोनों जगहों के लिए होती है और अगर आप बुकिंग के टाइम वेबसाइट पर देखेंगे तो आपको तिरुमाला, तिरुपति और तालाकोना इन तीनों जगहों का ऑप्शन मिलेगा। हालांकि तिरुमाला और तिरुपति के लिए ही बुकिंग सबसे ज़्यादा होती है। तालाकोना के लिए बुकिंग वही लोग करते हैं जिन्हें कि तालाकोना घूमने जाना होता है। तालाकोना तिरुपति से लगभग 70 किलोमीटर दूर है। दोस्तों, अगर आप रूम की बुकिंग तिरुमाला में लेते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा क्योंकि दर्शन से पहले आपको फ्रेश होने की आवश्यकता होगी और फ्रेश होने के लिए अगर आप तिरुमाला में रूम लेते हैं तो वहाँ से मंदिर भी नज़दीक पड़ता है और फ्रेश होने के बाद आसानी से पहुँचा भी जा सकता है। जबकि अगर आप तिरुपति में रूम की बुकिंग लेते हैं तो तिरुपति से तिरुमाला जाने के लिए आपको फिर टाइम लग जाएगा क्योंकि तिरुपति से तिरुमाला जाने की दूरी लगभग 22 किलोमीटर की है और दर्शन के बाद रुकने के लिए फिर आपको तिरुपति ही वापस आना पड़ेगा। इसलिए अगर आप तिरुमाला में रूम की बुकिंग लेते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। अब बात करते हैं तिरुमाला के वर्तमान स्थिति की। दोस्तों, तिरुपति क्षेत्र के मौसम में अभी काफ़ी उथल पुथल है। कभी बारिश होती है, कभी उमस वाली गर्मी हो जाती है, कभी धूप हो जाता है। ऐसे में जो भी लोग तिरुपति से बाहर के हैं और तिरुपति आते हैं तो मौसम के इस बदलाव के कारण बहुत लोगों का तबीयत भी खराब हो रहा है। तो दोस्तों, इस बात को ध्यान में रखते हुए अपने साथ कुछ दवाई भी ज़रूर लेकर आएँ। हालांकि रात का मौसम यहाँ पर काफ़ी अच्छा हो रहा है, लेकिन दिन के समय यहाँ पर कभी उमस वाली गर्मी हो जाती है तो कभी धूप हो जाता है, कभी बादल हो जाता है। ऐसे ही यहाँ पर मौसम फ्लक्चुएट कर रहा है। दोस्तों, दर्शन में लगने वाले समय की बात करें तो जिनके पास भी स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट है उन्हें दर्शन करने में लगभग तीन से पाँच घंटे तक का समय लग रहा है। एसएसडी टोकन यानी स्लॉटेड सर्वदर्शन टोकन वालों को लगभग छः से आठ घंटे तक का समय लग रहा है। लेकिन जिनके पास भी सर्वदर्शन टोकन या स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट नहीं है, यानी कि वे फ्री दर्शन लाइन से होकर दर्शन के लिए जा रहे हैं, तो उन्हें दर्शन करने में सबसे ज़्यादा समय लग रहा है। दोस्तों, फ्री दर्शन वालों की लाइन इतनी लंबी हो रही है कि उन्हें दर्शन करने में लगभग 10 से 14 घंटे तक का भी समय लगा है। हालांकि दोस्तों, इस बार संडे के दिन भीड़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ी है और संडे के दिन का एग्जैक्ट आंकड़ा अभी तक मेरे पास नहीं आ पाया था। बाकी दोस्तों, तिरुमाला से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ कमेंट में तिरुपति बालाजी का नाम जरूर लिखें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय बालाजी, जय गोविंदा।